आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम किस तरह अपनी डोमेन को बाय कर सकते हैं और होस्टिंग को बाय कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको टॉप फाइव वेब होस्टिंग और free domain के बारे में बताऊंगा, प्लान्स के बारे में बताऊंगा और मैं आपको और मैं आपको एक वेबसाइट से एक होस्टिंग और डोमेन परचेज करके प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। इस वीडियो में मैं आपको दो क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा जो कि आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा कि वो दो क्वेश्चन कौन कौन से हैं। तो चलिए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले नंबर पे आ जाती है हमारे पास infinite free hosting, free hosting, Aqua web hosting, free Hostia dot com, Byte internet services. ठीक है, तो मैं उसके प्लान के बारे में आपको बता देता हूँ, उसके प्लान क्या क्या होंगे। तो यहाँ पर आ जाएंगे इन्फिनिटी फ्री पे हम कैसे लेंगे, यहाँ इन्फिनिटी फ्री पे हमारे पास क्या क्या चीज़ें हमें हमें मिलेंगी। यहाँ पर वो बता रहा है कि फास्टेस्ट free hosting मिलेगी, या आपको अप टाइम निन्यानवे परसेंट मिलेगा। उसके बाद अनलिमिटेड होस्टिंग होगी आपके पास, कंप्लीटली फ्री होगी, नो एड्स लगेंगे, आपकी वेबसाइट पे कोई ऐड नहीं होंगे। होस्ट एनी डोमेन, आप अपनी डोमेन भी कोई भी परचेज कर सकते हैं। ठीक है, ये आपको बता रहा है कि free hosting फीचर में कौन कौन से होंगे। ये सारे फीचर तो आपके पास अवेलेबल होंगे। फाइव जी बी का डिस्क स्पेस मिलेगा, अनलिमिटेड बैंडविड्थ होगी, पी एच पी मिलेगी, माई एस क्यू एल मिलेगी, फ्री सब डोमेन नेम्स आपको मिलेंगे, ब्रिंग your own domain होगी, एस क्यू एल का डेटाबेस होगी, डी एन एस होगी, एस एल सिक्योरिटी होगी, और ये सब कुछ आपको इन्फिनिटी फ्री पे मिलेगा। उसके बाद हम आ जाते हैं नेक्स्ट पे, free hosting पैकेजेस पे। इसके ऊपर आपको क्या मिलेगा फ्री में, वो बता रहा है कि जब आप बाय करेंगे फ्री का तो आपको टेन जी बी का स्टोरेज मिलेगा, अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिलेगी, वन होस्टेड वेबसाइट मिलेगी, नो सब डोमेन, इसमें सब डोमेन नहीं मिलेंगी, वन ईमेल अकाउंट मिलेगा, माई एस क्यू एल डेटाबेस मिलेगी, सी पैनल मिलेगा, साइट बिल्डर मिलेगी और ऐप इंस्टॉलर भी मिलेगा इसमें आपको। अब आ जाते हैं इसके ऊपर एक्वा ट्वेंटी वेब होस्टिंग पे। इसमें आपको क्या क्या चीज़ें मिलेंगी, यहाँ से आप फ्री का प्लान बाय कर सकेंगे जिसमें आपको एक website, two G B S S D storage, thirty G B bandwidth, ये रैम मिलेगी और वी सी पी यू आपको मिलेगा। और यहाँ पर ये आपको क्या चीज़ दिखा रहा है, ये यहाँ पर आपको कंपेयर करके दिखा रहा है कि जहाँ जहाँ पर आपको फ्री की होस्टिंग मिलती है तो वो ये आपको उनसे अच्छी चीज़ें दे रहा है। वो कह रहा है कि इन्होंने ये ये चीज़ें मेंशन नहीं की हुई तो हम ये सारी चीज़ें कम्प्लीटली मेंशन कर रहे हैं हम अपने पास। तो ये आपने इसको देख लेना है कि आपको क्या क्या चीज़ें यहाँ पर फ्री की मिलेंगी। हम आ जाते हैं फ्री वेब होस्टिंग पे। तो यहाँ पर इसका क्या नाम है, फ्री होस्टिया। ये आपको क्या दे रहा है, ये आपको free hosting सोल्यूशन में दे रहा है five hosted domain, three emails account, two fifty M B disk space दे रहा है, one My S Q L database space दे रहा है, six G B monthly traffic दे रहा है और ten M B My S Q L storage दे रहा है। ठीक है, और ये डोमेन नेम आपको फ्री में नहीं दे रहा, ये आपको थोड़ी सी पैसों की देगा और मिनिमम स्पेस इसकी zero point nine nine dollar है, तो आपकी एक डॉलर के अंदर भी डोमेन मिलेगी और free hosting आपको यहाँ पर से मिल जाएगी। यहाँ पर आ जाते हैं लास्ट वेबसाइट पे, Byte internet services, free hosting मिलेगी यहाँ पर आपको। इसमें वो आपको क्या क्या चीज़ें देगा, ये यहाँ देखें, ये आपको मेन फीचर देगा, हंड्रेड एम बी का डिस्क स्पेस होगा, एफ टी पी अकाउंट होगा, कंट्रोल पैनल मिलेगा, डेटाबेस मिलेगी, फ्री टेक सपोर्ट मिलेगा और डोमेन्स मिलेंगी, फ्री कम्युनिटी एक्सेस मिलेगा और क्लस्टर सर्विस मिलेगी और इसमें कोई एड्स नहीं लगेंगे। और ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर मिलेंगी कि क्या क्या चीज़ें मिलेंगी। और उसके बाद आपको इसके अंदर इतनी सारी सब डोमेन्स मिलेंगी।
ठीक हो गया। तो यहाँ तक मैंने आपको पांच वेबसाइट्स के बारे में बता दिया। अगर आपको इनमें से किसी के ऊपर भी डोमेन बाय करनी होगी तो इनकी लिंक्स आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो हम आ जाते हैं, अब हम अब वेबसाइट पे गए जहाँ पर से हम डोमेन को बाय करेंगे। तो आपने यहाँ पर, मैं यहाँ पर आ जाता हूँ। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर क्या हो जाना है, रजिस्टर्ड। रजिस्टर्ड होने के लिए हम यहाँ पर अपनी ईमेल दे देंगे। ठीक है, आपने रजिस्टर्ड हो जाना है अपनी ईमेल, पासवर्ड और पासवर्ड दे के। तो मैं रजिस्टर हो जाता हूँ, फिर मैं आपको वीडियो उसके बाद। ठीक हो गया। जैसे ही आप अपनी ईमेल को वेरीफाई करेंगे, अपने अकाउंट को वेरीफाई करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन सामने आ जाएगी। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, आप चले जाएंगे क्रिएट न्यू अकाउंट पे। यहाँ पर आप क्रिएट अकाउंट करेंगे। ठीक है, क्रिएट अकाउंट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा। वो कह रहा है कि आपने कोई भी सब डोमेन इसमें से परचेज करनी है, कस्टम डोमेन। वो कह रहा है कि कस्टम डोमेन अगर आपने पहले से परचेज की हुई है तो यहाँ पर ले, यहाँ पर आके उसका नाम दे दें, तो आपने जो परचेज की होगी। अगर परचेज नहीं की हुई तो आप यहाँ पर सब डोमेन पे आ जाए। तो वो कह रहा है कि आपको कौन कौन सी अवेलेबिलिटी है सब डोमेन की, तो ये आपके पास सब डोमेन्स अवेलेबल हैं। ठीक है, यहाँ पर ये उसने ये दिया हुआ है, तो आप कोई भी लेना चाहें तो इसमें से ले सकते हैं infinity free app dot com पर। ये वाली हमने सब डोमेन ले ली और यहाँ पर हम अपनी वेबसाइट का नाम रखेंगे कि हम किस वेबसाइट का, हम कौन सी डोमेन लेना चाह रहे हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ C P S K P R. ठीक है, अवेलेबिलिटी देख लेते हैं कि भाई इसकी अवेलेबिलिटी हमारे पास मौजूद है। हाँ ठीक है, वो कह रहे हैं कि ये अवेलेबल आपको मिल जाएगी C P S K P R dot infinity free app dot com. ठीक है, उसके बाद हमने कहाँ चले जाना है, ये अकाउंट लेवल हो गया हमारा। अब वो कह रहा है कि अकाउंट यूज़र नेम आपका क्या होगा, जनरेटेड ऑटोमेटिकली। वो कह रहा है कि अकाउंट का पासवर्ड आपने जनरेट करना है, तो हम यहाँ पर कर देते हैं, ये हमारा अकाउंट का पासवर्ड हो गया, आप कोई भी रख सकते हैं। ठीक है, हम यहाँ पर कर देते हैं अपना क्रिएट अकाउंट। उसके बाद आपके सामने क्या चीज़ ओपन आ जाएगी, वो कह रहा है कि your account has been created with user name if फलां फलां, here something you need to know. वो कह रहा है कि आप अपने अकाउंट कंट्रोल पैनल पे ऑलरेडी सेवेंटी टू आवर्स में आपको due to D N S caching मिल जाएंगी। Please log in to the control panel once to enable all feature, not sure what to do, please sign in the guide some ideas on to the. ठीक है, वो कह रहा है कि ओपन कंट्रोल पैनल पे आप चले जाएं या फिर आप, वो कह रहा है कि बहत्तर घंटे में आपको विजिबल हो जाएगी। तो हम यहाँ पर कंट्रोल पैनल पे जाते हैं, status changes offer and others important. वो कह रहा है कि आप यहाँ पर से एग्री पे क्लिक करेंगे, thanks the appeal will now. यहाँ पर वो आपको बता देगा कि आपके पास ये आपका कंट्रोल पैनल खुल के सामने आ चुका है। ठीक हो गया। यहाँ पर हम सी पैनल पे चले गए। सी पैनल पे जाने के बाद यहाँ पर से आपने इसको कर देना है फिनिश। फिनिश करने के बाद वो यहाँ पर आपको ले आएगा। ठीक है, आपने अपने सी पैनल पे चले जाया करना है। यहाँ से आप अपना सी पैनल खोल लिया करेंगे। ये आपकी डोमेन, ठीक है, ये आपकी डोमेन का नाम है, ये सॉफ्टवेयर मिल रहा है। ठीक है, यहाँ से वो क्या कह रहा है, सॉफ्ट क्लाउस ऐप इंस्टॉलर। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो चीज़ ओपन होएगी वो हम देख लेते हैं कि क्या चीज़ ओपन होती है। तो यहाँ पर ये नज़र आ रहा है आपको, वो कह रहा है कि आपने क्या करना है, आप डायरेक्ट यहाँ से WordPress को इंस्टॉल करेंगे।
ठीक हो गया। इंस्टॉल करने के बाद आपके पास क्या चीज़ आ जाएगी, WordPress की वेबसाइट सामने आ जाएगी। WordPress install direct online, पहले हमने मैंने आपको सिखाया था कि कैसे जैम पे होती है, वो सब कुछ ऑनलाइन लोकल होस्ट पे होता है। यहाँ पर ये ऑनलाइन आपकी WordPress इंस्टॉल होगी और यहीं पर ही आपकी वेबसाइट बिल्ड हो जाएगी। जैसे मैं अगर आपको करके दिखाऊं तो कैसे होगी, यहाँ पर हम इसको करते हैं इंस्टॉल। इंस्टॉल होने के बाद वो कैसे हो जाएगी, वो यहाँ पर पूछ रहा है कि ये आपकी वेबसाइट है, ठीक है, ये वेबसाइट है हमारे पास, ठीक हो गया। यहाँ पर से हम क्विक इंस्टॉल करते हैं। एडमिन यूज़र नेम और पासवर्ड मस्ट फिल करना है, तो यहाँ पर यूज़र नेम दे देते हैं और यहाँ पर आपने क्या दे देना है, पासवर्ड, जिससे आप अपने वेबसाइट को खोला करेंगे। यहाँ पर आपने लास्ट में आ जाना है। लास्ट में आने के बाद इसको आपने क्या कर देना है, इंस्टॉल। इंस्टॉल होने के बाद इस तरह की कुछ स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी, तो आपकी WordPress क्या होने लग जाएगी, इंस्टॉल। ठीक है, यहाँ से आप न्यू तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। ये इंस्टॉलिंग आपके पास क्या हो गई है, फिनिश। तो हम यहाँ पर चले जाएंगे, ये आपकी वेबसाइट, ठीक है, तो यहाँ पर हम जा सकते हैं। आपके पास एक ईमेल भी चली जाएगी। तो यहाँ पर वो कह रहा है कि रिटर्न टू WordPress मैनेजमेंट, हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक WordPress की वेबसाइट ओपन होकर सामने आ जाएगी। वो कह रहा है कि कुछ इस तरह की आपके पास वेबसाइट होगी। ठीक है, जब आप लोग अपनी होस्टिंग डोमेन परचेज कर लेंगे और अपनी WordPress की सेटिंग को इंस्टॉल कर लेंगे, इंस्टॉल करने के बाद आपकी जीमेल पे वो आपकी वेबसाइट का यू आर एल और आपकी डैशबोर्ड का यू आर एल सेंड कर देंगे, लेकिन आपको उस टाइम फ़ौरन नहीं खोलेंगे। आपके बहत्तर घंटे लग सकते हैं, या आपके दो या तीन घंटे लग सकते हैं, या आपके अड़तालीस घंटे लग सकते हैं। ठीक हो गया। तो आप फ़ौरन खोलेंगे तो आपके पास सिर्फ ऐड ऐड खुलेंगे, तो आप ये ना समझिएगा कि भाई आपकी वेबसाइट नहीं खुल रही, आपकी होस्टिंग बाई नहीं हुई, आपकी डोमेन बाई नहीं हुई। तो आपने काफ़ी देर बाद ओपन करना है। जब काफ़ी देर बाद ओपन करेंगे तो आपने यहाँ पर आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपने अपनी वेबसाइट का लिंक देना है। ठीक है, लिंक देने के बाद यहाँ पर आपने दे देना है डब्ल्यू पी स्लैश एडमिन और उसके बाद आपने अपनी वेबसाइट का यू आर एल देना है। तो आपके सामने ये देखें, ये सैंपल वेबसाइट आपके सामने खुलकर आ गई है, ये आपका डैशबोर्ड आ गया। और जिस तरह मैं आपने आपको पिछली वीडियोस में बताया, तो इस तरह आप अपने थीम को इंस्टॉल कर सकते हैं और अपनी वेबसाइट को यहाँ पर बिल्ड कर सकते हैं। ये आपकी वेबसाइट एक किस्म की ऑनलाइन चलेगी। ठीक है, तो उसके बाद हम आ जाते हैं अपने दो क्वेश्चन पे। दो दो क्वेश्चन आपके पास कौन कौन से होंगे? दो क्वेश्चन कौन से हैं कि आपको फ्री की होस्टिंग डोमेन परचेज करनी चाहिए या नहीं, या आपको फ्री की डोमेन लेनी चाहिए या नहीं। तो मैं ये आपको रिकमेंड करूंगा कि फ्री की होस्टिंग डोमेन आप उस टाइम तक लें जब तक आप एजुकेशनल पर्पज़ के लिए सीख लें। जब आप कंप्लीट सीख जाएं, आपने अपनी वेबसाइट बिल्ड करके ऑनलाइन डालनी है, तो आप अपनी वेबसाइट या होस्टिंग या डोमेन आप परचेज़ करके ही करें, तो अब आपकी वेबसाइट रैंक करेगी। ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, इसमें काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। ठीक हो गया। अगर ये आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छा लगे तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। तो हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।